आत्मा वनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर भगवानो वाच्छ, हम सभी सेवाओं के फिल्ड में रहते हैं सेवाओं हमारी पलिभूत हो, इसके लिए आवस्चक है हम सभी के वाइब्रेशन्स बहुत अलोकी, बहुत पवित्र, बहुत सक्तिसाली हो यदि किसी स्थान पर हम सेवा कर रहे हैं और वहाँ के वाइब्रेशन्स ऐसे हैं, सक्तिसाली, पवित्र तो देव कुल की आत्माओं को और अन्य अच्छी आत्माओं को हमारे उस स्थान पर आने का आकर्षन होता है चाहे वो सेवा के इंद्र हो चाहे हम कहीं कोई बहुत बड़ा प्रोग्राम करने जा रहे हो हम इस पे ध्यान दें सेवाओं से पहले हम उस स्थान के वाइब्रेशन्स को बहुत पावर्फुल बना दें और इसकी विद्ली है हम सदा एक मत रहें किसी भी छोटी मूती बात में कहीं भी मान सम्मान के कारण मुझे चांस मिले इसे न मिले मुझे ही देना चाहिए इसे क्यों दिया इन बातों से तक्राओं में न आ जाएं मन मुताओं न कर ले रूस न जाएं योग रूसने की बहुत गंदी आदत होती है भगवान के बच्चे भी यही रूसते हैं तो दो चार लोग उनहीं मनाने में लगे रहते हैं वाइब्रेशन्स भारी हो जाते हैं यह नहीं करना है हम तो बाबा के कारियों को सफल करने के लिए आए हैं हमें उसमें कहीं भी भी घन नहीं डालना है तो टकराव से बच्चेंगे इलिक रस अवस्था रहे सब की सेवाओं के जो निमित भी हैं उन्हें भी इस बात पे ध्यान देना है कि सेवाओं की सफलता हमारे एक मत और एक रस श्थिती पर निर्भर करती है यदि हम ही अलग-अलग मतो वाले हो जाएंगे तो एक मत का राज हम कैसे इस्थापित करेंगे हमें जो सब को एक मत सुनानी है एक की मत सिखानी है वो होगा नहीं तो हम एक मत होने के लिए एक की मत पर चलते रहें और वो भी एक वो है ये से हम जनम जनम प्यार करते आए जो हमारा बहुत सुवजिन तक है जो हमें अपना सब कुछ देने आया है संसार में तो कोई ये भी कह देता है कि इनकी मत पर हम क्यों चलें दुसरों की मत अच्छी नहीं लगती मनुस्यों की मत में मत भेद भी होता है और कहीं कहीं स्वार्त भी होता है, लेकिन हमें तो मत मिली है उसकी, जो हमारा परमकल्यान कारी है, जो हमारा हित्थ चाहता है, जो हमें प्रेम देने आया है, जिसने हमें अपनी सेवाओं में हिस्सेदारी दी है, तनमंधन से मेरे इस कारिये में मदद करो, तो तुम स्रेश् तो हम देख लें, किसी भी कारण से, कोई भी कारण हो, हम वाइब्रेशन्स को निगेटिव नख रें, कई लोग वन मुटाव के कारण, ये भी सूचते रहते हैं, देख लेना, बहुत महनत कर रहें लोग लेगे, कुछ भी सफलता नहीं मिलेगी, कई ये भी कहते रहते हैं, ये तो वचिन से ही सेवा कराते हैं, देख लेना, कुछ भी नहीं होने जा रहा है, ये निगेटिव वाइब्रेशन्स, इस्थान को बहुत हलके वाइब्रेशन्स वाला बना देते हैं, जो गुद्धिमान हैं, जो समझदार हैं, जो बाबा के सच्चे मन से सहयोगी हैं, व लेकिन ये हम सब की सेवा है, ये हम सब की सफलता है, देवकुल की आत्माओं को अकर्षित करना हमारा परमकर्तब है, इसलिए ये सेवा सफल हो, और रोज चुपचाब बैठकर उसी स्थान को गुद्ध वाइब्रेशन्स देने चाहिए, जैसे, मैं परम पवित्र आत्मा ह बाबा की पवित्र केने मुझ पर पढ़ रही है, और मेरे मस्थक से नैनों से निकल कर उसी स्थान को जा रही है, जैसे वो सारा स्थान पवित्र वाइब्रेशन्स से भर गया है, मैं मस्थर सर्व शक्तिवान हूँ, बाबा की शक्तियां मुझ में समा कर, मेरे मस्थक से उ उसी स्थान को पहुँच रही हैं, वो इस्थान चार्ज हो रहा है, संकल्प कर दें, जो भी यहां आएंगे, वो चार्ज हो जाएंगे, वो अपने देव स्वरुप को पहचान लेंगे, उनका बाबा से मिलन होगा, तो आज सारा दिन, ये दोनों अभ्यास करेंगे, और हम बाबा के सफूत वच्चे हैं, इसी स्मर्थी में रहेंगे, ओब स्यादी